सीट शेरिंग को लेकर बने अस्मंजस के बीच पूरुवसांसद आनन वोहन ने चेतावनी दी है कि अगर शिवहर संसद ये सीट से किसे ने खेलवाड किया तो महागडबंधन को गंभीर परिणाम भोगतने पड़ेंगे हाली में कॉंग्रिस में शामिल हुई पूरुसांसद लवली आनन ने अर्से सेश सिवहर सीट से चुनाव लड़ने की दाविदारी ठोक रखी है सहरसा मंडलकारा में गोपाल गंज के डीम जी कृष्णया हत्याकाण में आजीवन उम्र कैद की सजा काट रहे पूरुसांसद आनन बोहन ने कोट पेशी के दौरान कहा लवली आनन सिवहर सीट से ही चुनाव लड़ेंगी वो सिवहर से लड़ती रही है शिवहर उनकी कर्म भूबी रही है जबसे वो खुद जेल में है तबसे लवली आनन ही वहां की जन समस्याओं को लेकर सड़क पर उतरती रही है कोई कम आकर शुहर की जन भावनाओं के साथ अगर खिलवाल करेगा तो वो डंके की चोट पर कह रहे हैं कि इसकी भारी कीमत चुका नहीं होगी हम ये अब दो दिन तीन दिन अभी है अभी ये कोई से हम कहा दे कि लवली आनन को टिकट नहीं मिले गए हमः फुटवाल नहीं है कि कोई हमकोulous कर दे ठोधका कारा काइट कैने कि क्यों कर सोच नहीं कि कार्या है हम सिर्फ यह कार है वहां से जीते हैं लव्ली आनन वहां से हम जीते हैं बीक्रम गंज काराकाट में जो वहां की वो बड़ा काराकाट में जहां हम सकेंड किये थे हमारे लिए अगर ये सारे लोग इमांदारी से एक जुट हो तो बिहार के किसी कोने में लवली आनंद जीच सकती है उनका दावा है कि कोसी में वैशाली, बकसर, पोर्णिया और बिहार के लगबख सभी सीटों पार इसका नुकसान जहिलना पड़ेगा उन्होंने कहा है कि वो फुटबॉल नहीं है कि कोई उन्हें कॉर्णर कर दे बिहार के किसी भी कोने से लवली आनंद जीच सकती है ऐसा दावा पूर्यूर सांसाथ अनंद मोहन ने किया है आज दो, चार, पांच टिक्टो की मांग करते हैं विहार में उन समों से विगत 12 बरसों से लोह सलाखों में कैद रहने के बावजूद आनंद मोहन बिलकुल इसको सगर्ब कहता है, कॉन्फिडेंस से कहता है कि हमारा जनाधार किसी से कम नहीं शुहर्थ सीट पर कई और पाटियों की नजर भी है, ऐसे में आनंद मोहन का हरकाना लवली आनंद को फाइदा देता है या नुकसान ये तो सीट बटवारे के वक्त ही मालूम चलेगा सहरसा से धीरत सिंग बिहार तक